नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। लालू यादव की पार्टी RJD को पूर्व सांसद शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब ने तगड़ा झटका दिया है। उन्होंने सिवान से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। हिना शहाब के ऐलान के बाद माना जा रहा है कि वे RJD से नाराज चल रही हैं। यही कारण है कि उन्होंने इस बात का ऐलान कर दिया, मगर उन्होंने इस बात से साफ इनकार किया है कि वह RJD या किसी भी पार्टी से नाराज हैं। लेकिन उन्होंने ये बात साफ कर दिया है कि वह निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी। क्या हिना शहाब का निर्दलीय चुनाव लड़ना क्या जेडीयू पार्टी को एक करारा झटका देना है? क्या उनके खिलाफ चुनावी मैदान में उतरकर जीतना चाहती हैं? दरअसल निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान करते हुए हिना शहाब ने कहा कि उनका लोगों से मिलना जुलना जारी है, किसी से कोई नाराजगी नहीं है। उन्होंने कहा कि सारे ही लोग अपने हैं, इनमें कोई बटा हुआ नहीं है। इस दौरान उन्होंने कहा कि हम RJD में नहीं हैं, हम लोग निर्दलीय की तैयारी कर रहे हैं। शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब ने कहा कि उनका बेटा ओसामा या वो दोनों में से कोई भी चुनाव लड़ेगा, लेकिन निर्दलीय चुनाव लड़ेगा। उन्होंने कहा दोनों में से कोई भी चुनाव लड़ेंगे, मगर वो किसी के सिंबल पर चुनाव लड़ते हुए नजर नहीं आएंगे। आपको बता दें, सिवान में यहाँ पर शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब ने कहा कि वह RJD में नहीं है, सिवान से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी। माना जा रहा है कि हिना शहाब के ऐलान के बाद यहाँ पर RJD शांत है, लेकिन दूसरी तरफ एनडीए में बेचैनियां बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। बेचैनियों का कारण यहाँ पर इस तरीके से हो सकता है कि निर्दलीय चुनाव लड़कर क्या वो चुनाव जीतती हुई नजर आएंगे, क्योंकि सिवान में शहाबुद्दीन का बहुत बड़ा वर्चस्व है और इसी वजह से RJD यहाँ पर उनकी पत्नी को भी लेकर साथ चलना चाहती थी, लेकिन उनकी पत्नी ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। माना जा रहा है कि हिना शहाब के ऐलान के बाद यहाँ पर अब एक बड़ा नुकसान एनडीए को भी झेलना पड़ सकता है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि हिना शहाब ने कहा कि पाँच फीसदी उम्मीद है कि किसी से यहाँ पर कोई भी गठबंधन जो सामने आ रहा है, जो बातें कही जा रही हैं, उस पर वो विचार ना कहें। उन्होंने कहा कि लड़कर देखते हैं क्या होता है, यहाँ रहने वाले सभी लोग अपने हैं, सिवान के लोग परिवार हैं। बता दें कि सिवान में पंद्रह फीसदी के करीब मुसलमान हैं, इसलिए अब यहाँ पर दबाव डालने की कोशिश की जा रही है और हिना साहब यहाँ पर अकेले चुनाव लड़ने की बात करती हुई नजर आ रही हैं।